हेलो दोस्तों, toppers cos academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं तिलक शर्मा। आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं LCM HCF के मिसलेनियस टाइप के जो नंबर्स होते हैं उनके लिए हम लोग कैसे फाइंड करेंगे LCM और HCF को, आज उसी को देखना है। तो LCM और HCF के अगर जब हम कॉन्सेप्ट की बात करते हैं तो लास्ट लेक्चर में हमने LCM और HCF नेचुरल नंबर्स के लिए और फ्रैक्शन यानी कि भिन्न के लिए कैसे फाइंड करेंगे वो हमने सीखा था। आज की क्लास में जो मिसलेनियस टाइप के नंबर्स हैं उनके लिए LCM और HCF फाइंड करना सीखेंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए जैसे आपके नंबर मान लो रूट की फॉर्म में गिवन है या फिर नंबर आपके एल्जेब्रिक फंक्शन की फॉर्म में आपको गिवन है, तो उनके लिए LCM और HCF को कैसे फाइंड करना है उसके बारे में देख लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल में आपको गिवन है रूट में ट्वेल्व कॉमा रूट में फोर्टी टू कॉमा रूट में फोर्टी फोर, इस तरीके से रूट में आपका ट्वेल्व, रूट में फोर्टी टू और रूट में फोर्टी फोर। इसके केस में आपको क्या फाइंड करना है, LCM और HCF. तो जब भी इस तरह के क्वेश्चंस हमारे सामने आते हैं मिसलेनियस टाइप के लिए LCM और HCF फाइंड करना होगा तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, फैक्टराइजेशन मेथड। फैक्टराइजेशन मेथड हमेशा मिसलेनियस टाइप के लिए यूज किया जाता है। uh, क्या होता है फैक्टराइजेशन मेथड, ये आपको लास्ट लेक्चर में uh, मिल जाएगा। आप लास्ट लेक्चर को एक बार जब देखेंगे तो वहां पर फैक्टराइजेशन मेथड को थोड़ा डिटेल में बताया गया है। रूट uh, ट्वेल्व की अगर हम बात करते हैं तो रूट ट्वेल्व के जो फैक्टर होंगे वो क्या होंगे आपके two into two into three, इस तरीके से। ठीक है, तो इसको हम क्या लिखेंगे आपका two in root two into two into three को root two into root two into root three, इस तरीके से। अब इसमें रूट फोर्टी टू की अगर हम बात करते हैं तो फोर्टी टू को हम क्या लिखते हैं यहाँ पर two into three into seven, तो root two into root three into root seven, इसको भी हमने फैक्टर्स की फॉर्म में ब्रेक कर लिया। लास्ट में वन लिखना नहीं भूलना है। ठीक है, अब यहाँ पर रूट फोर्टी फोर की अगर हम बात करेंगे तो ये रूट फोर्टी फोर को क्या लिखेंगे, two into two into eleven. तो इसको ब्रेक करते हैं तो root two into root two into root eleven into one. तो हमने सबको फैक्टर की फॉर्म में ब्रेक कर लिया। अब इनका अगर हमें LCM फाइंड करना है तो हमें क्या देखना होता था फैक्टराइजेशन मेथड में कि इन सब में कॉमन क्या क्या आ रहा है। अब इन सब में अगर हम कॉमन की बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले जो हमें दिखाई दे रहा है वो तो हमें वन दिखाई दे रहा है कि वन कॉमन है इन सब में, तीनों में। उसके बाद इन तीनों में कॉमन क्या है, देखो एक तो रूट टू, यहाँ पर रूट टू और यहाँ पर भी रूट टू, तो ये आपका रूट टू इन सब में कॉमन है। इसके बाद और कुछ ऐसा जो कॉमन है इन तीनों में, ऐसा तो कोई नंबर नहीं है, तो फिर आपके कोई भी दो नंबर्स के फैक्टर्स की बात करेंगे कि उनमें कॉमन क्या है। जैसे रूट टू इसमें और इस वाले में कॉमन है, इसको भी हमें वन टाइम ही लिखना है।
इसके बाद रूट थ्री इसमें और इसमें कॉमन है तो यहाँ पर रूट थ्री को भी हमें वन टाइम लिखना है। अब बच क्या जाता है, रूट सेवन और रूट इलेवन, इनको हमें इंडिविजुअल लिख देना है, root seven into root eleven, ठीक है। अब यहाँ पर इन सब नंबर का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका इलेवन इलेवन सेवन जा कितना आएगा सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन three जा कितना आएगा टू हंड्रेड थर्टी वन, हाँ टू हंड्रेड थर्टी वन और two hundred thirty one four जा, रूट में टू थर्टी वन का फोर का मल्टीप्लाई करेंगे, फोर फोर थ्री जा ट्वेल्व और ये नाइन, तो आपका नाइन ट्वेंटी फोर आ सकता है। और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि टू अंडर रूट में टू थर्टी वन, ठीक है, सेवन जा सेवेंटी सेवन और ये टू थर्टी वन। तो यहाँ पर जो आंसर आएगा LCM का वो रूट नाइन ट्वेंटी फोर हो सकता है या आपका two root two thirty one होगा। इसके बाद जब हम बात करते हैं HCF की, तो HCF में हमें क्या लेना होता है कि इन सब में कॉमन क्या है तीनों में, ठीक है। तीनों में कॉमन क्या था वन और कॉमन क्या था रूट टू, इसके अलावा और तो कुछ नहीं कॉमन सब में, तो आपका और कुछ कॉमन नहीं है, तो आपका जो आंसर आएगा वो क्या आएगा रूट टू। तो HCF यहाँ पर इन नंबर्स का क्या हो जाएगा रूट टू, ठीक है। तो LCM और HCF अगर रूट में नंबर्स गिवन है तो इस तरीके से हम लोग बड़े आराम से फाइंड कर लेंगे। इसके बाद हम इसके अगले क्वेश्चन की तरफ चलें तो नेक्स्ट एग्जाम्पल आपको इस तरीके से कुछ दिया है। जैसे यहाँ पर हमने नंबर लिए, ये आपका one point two comma zero point one two comma ये आपका ट्वेल्व, ठीक है। इन नंबर्स के लिए हमें क्या फाइंड करना है, LCM और HCF, ठीक है। तो जब भी इस तरह के नंबर्स आपको डेसिमल फॉर्म में यानी कि दशमलव के रूप में दिए होते हैं तो आपको इनको क्या करना है, फ्रैक्शन की फॉर्म में चेंज कर लेना है। फ्रैक्शन की फॉर्म में चेंज करेंगे तो पॉइंट को हटाएंगे तो यहाँ पर जीरो आ गया, यहाँ पर पॉइंट हटाएंगे तो यहाँ क्या आएगा हंड्रेड, और यहाँ पर आप इसको ट्वेल्व अपॉन वन लिख सकते हैं, ठीक है। अब इन सारे नंबर्स के लिए हमें क्या करना है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अलग अलग करना होता था। तो यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर यानी कि अंश और हर को अगर अलग अलग करेंगे तो यहाँ पर अंश में आपको क्या मिलेगा ट्वेल्व, ट्वेल्व और ट्वेल्व। सारे नंबर जब सेम होते हैं तो LCM और HCF ये दोनों क्या होते हैं, एक दूसरे के इक्वल होते हैं, और किसके इक्वल होते हैं, उस सेम नंबर के। तो ये LCM किसका है, न्यूमरेटर का, और ये HCF ये भी आपका न्यूमरेटर का है, ठीक है, ट्वेल्व। डिनोमिनेटर की बात करते हैं तो यहाँ पर टेन, हंड्रेड और वन दिया हुआ है। इनके लिए अगर आप LCM की बात करोगे तो LCM, क्योंकि सारे नंबर क्या है एक दूसरे से डिविजिबल हैं, तो यहाँ पर LCM क्या आ जाएगा, लार्जेस्ट नंबर यानी कि हंड्रेड। HCF की बात करेंगे तो ये डिनोमिनेटर का है, और यहाँ पर HCF अगर डिनोमिनेटर का फाइंड करते हैं तो वो हमें कितना मिल जाएगा, इन सब में स्मॉलेस्ट नंबर क्या है वन, तो वन मिल जाएगा। अब इन दोनों के केस में जब हम फाइंड करेंगे LCM और HCF को, ठीक है, ओवरऑल जब LCM फाइंड करेंगे तो क्या होता था फॉर्मूला, लास्ट क्लास में बताया गया था, LCM के केस में LCM ऊपर रखना है और HCF को नीचे रखना है। न्यूमरेटर वाली चीज न्यूमरेटर में आएगी, डिनोमिनेटर वाली डिनोमिनेटर में। तो यहाँ पर LCM न्यूमरेटर का कितना है ट्वेल्व और HCF डिनोमिनेटर का कितना है वन, तो ये आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करते हैं HCF की, तो ऊपर HCF को अब रखना है और नीचे किसको रखना है, LCM को। न्यूमरेटर न्यूमरेटर में रहेगा और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर में रहेगा। HCF न्यूमरेटर का कितना है ट्वेल्व, और अगर हम बात करें LCM डिनोमिनेटर का, ये कितना दे रखा है हंड्रेड। ट्वेल्व अपॉन हंड्रेड को क्या लिखेंगे हम लोग, जीरो पॉइंट वन टू। तो इसका जो HCF आएगा वो कितना आ जाएगा, जीरो पॉइंट वन टू आ जाएगा। तो इस तरह के जब क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो हम ऐसे पता कर लेंगे। एक एग्जाम्पल आपको और देख लेते हैं, इसमें कुछ इस तरीके से गिवन है, रूट ट्वेल्व, यहाँ पर ये रूट ट्वेल्व है और ये आपका ट्वेल्व है, और इसके बाद हम लोग ले लेते हैं वन पॉइंट टू को, ठीक है। रूट ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन पॉइंट टू, इसमें आपके सारे नंबर्स को मिला दिया गया है। ये नेचुरल नंबर है, ये आपके रूट वाले नंबर, मिसलेनियस नंबर और ये दशमलव वाले नंबर यानी कि डेसिमल वाले नंबर। इन सबके लिए हमें क्या फाइंड करना है, LCM और HCF, ठीक है। कैसे फाइंड करेंगे ये देख लेते हैं। रूट ट्वेल्व, ट्वेल्व और वन, ये आपका वन पॉइंट टू है। आ, इसके रेस्पेक्ट में हम क्या फाइंड करेंगे, आ, सबसे पहले इनके फैक्टर्स करने होंगे आपको। ये देखो पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आ जाएगा टेन, यहाँ पर वन और रूट ट्वेल्व को आपका वन लिख देंगे, ठीक है। अब इसमें रूट ट्वेल्व को हम क्या लिखते हैं, यहाँ पर रूट ट्वेल्व को अंडर रूट में two into two into three, तो यहाँ से टू तो हमारा बाहर आ जाएगा, तो क्या लिखेंगे इसको टू इंटू थ्री। तो इसमें जो न्यूमरेटर है, न्यूमरेटर वो हमें क्या क्या मिला है यहाँ पर, रूट ट्वेल्व कॉमा ट्वेल्व और यहाँ पर भी आपका ट्वेल्व, ठीक है। रूट ट्वेल्व के रेस्पेक्ट में जब इसके फैक्टर करते हैं तो two into root three into one, twelve के रेस्पेक्ट में जब फैक्टर करेंगे तो two into two into three into one, ऐसे ही ट्वेल्व के रेस्पेक्ट में तो ये भी सेम आएगा two into two into three into one. अब यहाँ पर LCM जब हम फाइंड करते हैं न्यूमरेटर का तो वो हमें क्या मिलेगा LCM. देखो इन सब में कॉमन वन कॉमन है वन, और इन सब में क्या कॉमन है आपका टू कॉमन है, तो टू लिख दिया। अब तीनों में कुछ कॉमन नहीं है, लेकिन यहाँ पर आपको टू और थ्री ये कॉमन मिल जाएंगे, तो टू इंटू थ्री लिख दिया। अब क्या बच गया आपका यहाँ पर रूट थ्री, तो यहाँ पर रूट थ्री आपने लिख दिया। तो फोर फोर थ्री या ट्वेल्व, तो ये कितना आ जाएगा ट्वेल्व रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर जो ट्वेल्व रूट थ्री है ये क्या आ जाएगा, LCM आ जाएगा न्यूमरेटर का। डिनोमिनेटर की अगर हम बात सॉरी HCF की अगर हम बात करें, HCF किसका, न्यूमरेटर का।
ठीक है। इन सब का अगर हम एचसीएफ निकालेंगे तो इन सब में क्या कॉमन है, एक तो वन कॉमन है और दूसरा क्या कॉमन है, टू, तो एचसीएफ कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। अब ऐसे ही डिनोमिनेटर की केस में अगर हम बात करते हैं डिनोमिनेटर की, डिनोमिनेटर के केस में आपका जो LCM है, क्योंकि सारे नंबर आपके देखो वन वन और टेन है, वन वन और टेन। अगर LCM की बात करते हैं तो LCM डिनोमिनेटर का कितना आ जाएगा, टेन, और अगर हम HCF की बात करते हैं तो HCF डिनोमिनेटर का कितना आ जाएगा, वन। तो LCM और HCF हमने अलग अलग फाइंड कर लिए न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर के लिए। अब ओवरऑल अगर आप LCM फाइंड करोगे, देखो जरा इसमें क्या आंसर आएगा इसका, वो देख लेते हैं। ओवरऑल जो LCM आएगा वो क्या आएगा, LCM न्यूमरेटर का कितना है आपका यहाँ पर twelve root three, twelve root three divide में आपका डिनोमिनेटर का HCF कितना है, वन, तो LCM की जो वैल्यू आएगी वो कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व रूट थ्री, ठीक है। तो HCF की जो वैल्यू, LCM की वैल्यू आएगी वो ट्वेल्व रूट थ्री हो जाएगी। और अगर हम HCF की बात करते हैं तो HCF न्यूमरेटर का कितना है, two divide by L C M denominator का कितना है, टेन, तो टू अपॉइंट टेन को क्या लिखेंगे, जीरो पॉइंट टू, ठीक है। तो HCF की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो पॉइंट टू। तो इस तरीके से नंबर अगर मिला के दे दिए जाएं तो उनके लिए भी हम LCM और HCF बड़े आराम से फाइंड कर लेंगे। अब इसके बाद मान लो कुछ नंबर ऐसे हैं जो एल्जेब्रिक फंक्शन की फॉर्म में आपको गिवन है, तो उनके लिए कैसे हमें फाइंड करना होता है LCM और HCF, वो देख लेते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर गिवन है आपको x square minus one comma x minus one का फुल स्क्वायर, इस तरीके से, ठीक है। अब इन दोनों के केस में आपको ये फाइंड करना है कि LCM और HCF क्या होगा, ठीक है। LCM जब भी हम फाइंड करेंगे तो हमें जो कि मिसलेनियस नंबर है, मिसलेनियस नंबर को हमें क्या करना है, फैक्टर की फॉर्म में ब्रेक कर लेना है फैक्टराइजेशन मेथड से, ठीक है। ये x square minus one जो है इसको जब हम ब्रेक करते हैं तो हमें x minus one मिलता है और एक x plus one मिलता है, ठीक है। लास्ट में हम वन को लिख के चलेंगे, क्यों लिखेंगे अभी इसको भी एक्सप्लेन किया जाएगा। साथ ही साथ x minus one का जब होल स्क्वायर करते हैं तो ये x minus one into x minus one और इंटू वन, इन दोनों में जब आप LCM फाइंड करोगे तो आप क्या देखोगे कि इन दोनों में कॉमन क्या है, एक तो वन कॉमन है और एक कॉमन है क्या, x minus one. तो one into x minus one को वन टाइम लिखना है, बच क्या गया, एक बार आपका x plus one बच गया और एक बार आपका x minus one बच गया, ठीक है। इसको चाहो तो सिंप्लीफाई करके ऐसे लिख सकते हो कि x minus one का होल स्क्वायर और साथ में x plus one, और चाहो तो ऐसे भी लिख सकते हो इसको x square minus one, x square minus one और उसके साथ साथ आपका x minus one, इस तरीके से x minus one ऐसे भी लिख सकते हो इसको, ठीक है, जिस फॉर्म में भी आंसर आपको दे रखा हो। अगर यहाँ पर हम एच सी एफ फाइंड करेंगे तो इन दोनों में कॉमन क्या आएगा, इन दोनों में अगर हम देखेंगे तो आपका एक तो वन कॉमन है और दूसरा x minus one, तो आंसर जो आएगा वो आपका कितना आएगा, x minus one, ठीक है। तो LCM और HCF के लिए हम बड़े आराम से इस तरह से आंसर निकाल लेंगे। सबसे ज़रूरी चीज़ यहाँ पर जो ध्यान रखने वाली है कि हमें ये देखना है कि जो भी एल्जेब्रिक फंक्शन दिया गया है उसको हम एकदम से फैक्टर करके मिनिमम फॉर्म में लेकर आएँ। फैक्टर्स की फॉर्म में जब लेकर आ जाएंगे तो फिर उसके लिए आंसर फाइंड करना हमारे लिए बड़ा आसान रहता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए क्वेश्चन इस तरह से भी दिया जा सकता है, एक्स स्क्वायर प्लस का three x twenty eight minus का ट्वेंटी एट कर लेते चलो यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी एट, ठीक है। तो x square plus three x minus का ट्वेंटी एट इक्वल टू ये आपका एक फंक्शन गिवन है, और इसके साथ साथ एक फंक्शन और ले लेते हैं एक्स स्क्वायर यहाँ पर प्लस का फोर्टीन एक्स और प्लस का फोर्टी नाइन, इस तरीके से ले लेते हैं चलो, ठीक है। अब इन दोनों फंक्शन में हमें LCM और HCF फाइंड करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, x square minus three x minus के ट्वेंटी एट इसके फैक्टर करने पड़ेंगे, ठीक है, प्लस का थ्री एक्स सॉरी, ठीक है। तो यहाँ पर फैक्टर होंगे वो कैसे आएंगे आपका एक्स स्क्वायर माइनस का सॉरी प्लस का यहाँ पर सेवन एक्स माइनस का फोर एक्स और माइनस का ट्वेंटी एट, ठीक है। इन दोनों में x को कॉमन लिया तो ये क्या आ गया x plus seven, यहाँ पर माइनस फोर को कॉमन लिया तो यहाँ पर भी x plus seven common आ गया, ठीक है। अब इसमें x plus seven दोनों में कॉमन है और x minus four ये आपका बच जाता है, ठीक है। तो ये इसके फैक्टर हो गए। ऐसे ही x square plus fourteen x plus forty nine, इसके जब हम फैक्टर करेंगे तो ये क्या आता है आपका x plus seven का होल स्क्वायर, ठीक है। दोनों के फैक्टर आपके हो गए। X plus seven के होल स्क्वायर को क्या लिखेंगे, x plus seven into x plus seven, ठीक है। लास्ट में वन को लिख दो, यहाँ पर भी आप वन को लिख दो। LCM आप फाइंड करोगे इस केस में तो LCM कैसे आएगा आपका, यहाँ पर आपको ये देखना है कि कॉमन क्या है इन दोनों में। एक तो देखो वन कॉमन आ जाएगा और दूसरा क्या कॉमन आ जाएगा x plus seven, तो one into x plus seven common आ गया और x minus four यहाँ पर और x plus seven, x minus four और यहाँ पर x plus seven. Minimise करके आप लिखोगे तो ये क्या आ जाएगा x plus seven का whole square multiply में x minus four, ये LCM आ जाएगा इसका, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर HCF की, तो यहाँ जो HCF मिलेगा हमें इस क्वेश्चन का, इन दोनों में कॉमन वन और x plus seven है, मल्टीप्लाई करने पर आपको क्या मिल जाएगा फाइनली x plus seven. तो इस तरीके से हम एल्जेब्रिक फंक्शन जब भी हमें दिए जाएंगे तो उनको हम फैक्टर्स की फॉर्म में ब्रेक करना हमें आना चाहिए। अगर ब्रेक ब्रेक कर लिया हमने तो फिर हम फाइनली उस क्वेश्चन का आंसर भी फाइंड कर लेंगे। तो आज की क्लास में हमने मिसलेनियस टाइप के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करना है वो देखा। इसके नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके रूल्स के बारे में पढ़ेंगे कि LCM और HCF को लेकर कौन कौन से रूल्स हैं जिनसे क्वेश्चंस आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो आज की क्लास यहाँ पर आपका कंप्लीट होती है। मिलते हैं इसकी नेक्स्ट क्लास में। Thank you.